एक उवंकार सत्गुर प्रसाद नमशिकार गुरु दीवकू सात नाम जिस मंत्र सुनाया पवजल विच्चों कड कै मुकत पदारत माहि समाया जनम मरण पहो कटिया संसार ओग वियोग मिटाया संसा इह संसार है जनम मरण वेच्च दोख सबाया जमदांड सिरोना युत्तुरै साकत दुरजन जनम गवाया चरण गही गुरु देव दे सात शब्द दे मुकत कराया पाओ भगत गुर पुर्बकार नामदान शनान द्रड़ाया जेहा बियो तेहा फड़ पाया वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फत्य परम सतकार योग गुरु स्वारे सत संगी जनो पाईसाप पाई गुरुदास जी सिक पंथ दी बड़ी नायाब बेश कीमती हस्ती हन जिनाने सत्गुरु जी दे हजूर रह के वडमुलियां सेवामा गुर्मत नू परचारन परसारन हित समुचे समाजवे चते लोकाई वेच कीतियान पाईसाप जी कलवंदे तनी गुर्मत परचार करंदे महान विचारवान विदवान वक्ता ते ग्यातावी सन गुर्मत आशे नूं समझन वाले अते वाखवा कथावा देऊते परचारन वाली बड़ी महान अदुती शक्षियत था 25 पाई गुर्दास ची गुरू साथ जीदे हजूर रहके अते देश्याँ वेज दूर गुराड़े जा कि उननाने बहुत उचियां गुरू दरबारतियां पदभिया देऊते से वावाने भाहियां ने खैर सिन पाईस्ताव पाई गुर्दाश जीदियां वारा अते वारा अधी इन जो पवडियां हन उननों विचारन दा एक निमाना जया इयतन कर रहे हैं जिमें के पाई गुर्दाश जीदियां वारा दी अरमता उंदी है सबतों पहली वार पाई गुरदास जी ली पहली वार देद हिंजडी पहली पौडी है इसनों मूर मंगला चरण दा नाम टीका कारान देता है सबतों पहला इस नुकते नू समझ लेए कि मंगला चरण किसनों क्या जानदा है पार्ती, सब्यता देवेच, जदों कोई विदवान, कोई लिखारी, कोई कवी आपने किसे ग्रंथनू रंब करदा है, आपनी लिखतनू, आपनी पुस्तक जापोथीनू रंब करदा है ता सब तों पहिला, ओ आपने इश्टनू याद करदा है जएस इश्ट दे प्रती, ओ अपनी शर्दा रखदा है, यकीन रखदा है, पर उसा रखदा है उस इश्ट दे नांद उते, ओ अरदास करदा है इच्छा शक्ती दी मंग करदा है, एक कामना करदा है कि जएस कारजनू, जएस लिखतनू ओ शुरू करन जारे है उस लिखतनू बाकूबी ओ अपने अंजाम तक पहुंचा सके, उस दू नेपरे चाड़ सके गुरू गरंस्ताब जी दी बानी जिस विले आपाँ पड़ देया, साड़े कोल बहुत वड़ा प्रमान है गुरू साब जी ने बानी दी रमता देवेचर, सब तों पहला मंगला चरण नो थां देती है मंगला चरण जित्थे अकाल पुर्ख वाई गुरू दी सिप्त सला है उत्थे नाड़ दी नाड़ गुर्मत दा मूल सदाँद भी है जेस्त सदाँत नो समझे बिनासीं गुर्वाणी नो सुचजे टांग नाड़ समझ नी सकदे उदे अर्थ नी कर सकदे इसे तरह पाईस्ता पाई गुरू दाश जी ने आपनिया वारां दी रमता दी जड़ी पहली पौडी है वह अपने इस्त नो समर्पद कीती है पाई गुरू दाश जी दा इस्त पाई गुरू दाश जी नी शर्दा दा केंदर बिंदू कहुण है इसे नुक्ते नो मीसान नो समझना पवेगा पाई गुरू गुरू जी पहिली वार दे वेचश अते पहली पौडी दे वेच सचे सत्गुरु नू याद कर दे हां उन स्वाल है के पाई गुरुदास जी दा सचा सत्गुरु कौन है इस विच कोई दो राय नहीं पी गुरु गरंच साब जी दी बानी वेच गुरु सत्गुर अकाल पुर्ख वही गुरुदा बोदक है अते शवद ग्यान दा बोदक भी है पर इस दे नाल नाल सानु ए लुकता भी समझना पएगा भी पाई साब जी ने गुरु नानक साम महराज नू सचा सत्गुर कहके उनन दी सिफ्तो सलाते वड़याई वी पैली वार दे विच थां पूर थां कीती है अते पाई गुरु गुरु नानक महराज ने सानू गुर्मत दा गाड़ी रा बक्षिश करके साटे जीवन नू वियर्त दे चमेल्यां विचों कड़के सनू सहज ते साचदा मार्ग द्रड़ कराया है इस करके पाई साब आपनी पैली पाउडी दे वेच सचे सत्गुरु गुरु नानक पाथशा नू याद कर दे होया उनन दी सिफ्तो सला दे वेच ए पाउडी दी रचना कर रहे हन ते नाड़ दी नाड़ मानों के ओ गुरु साब जी ने जड़ा मार्ग मानवता नू द्रड़ कराया है उस दी शोबा करन दे नाड़ नाड़ वो आपने इश्ट नू चेते कर दे होया याद कर दे होया एक तरह दी अंद्रूनी तोर दे उते आपने इस कारे दी रमता दे वेच हिम्मत मांग रहे ने चड़ी कलादा जजबा मांग रहे ने आपने इस कार जमू नेपडे नेपडे चाड़न दी एक हिम्मत और एक अंद्रूनी तोर दे उते ताकत भी मांग रहे तो जिवें साटे मुसलमान वीर किसे कारई दी रमता करन लगे हैं बिसमिल्ला करदे ने जहोर पारती कल्चर वेच बहुत सारे कवी सायतकार, संगीतकार जो आपने कारई दी रमता करन तो पहला अपने इसनों याद करदे ने इसे लजे वेच पाईसापाई गुर्दास जी सच्चे सतगुदी सिफ्द सलादे नाड आपनिया वारां दी अरमता कर्दे ने पाईसाब जी दी प Εली पौड़ी दा पाथ हाँ जी ने शरवन कीता है शिव्में इसी पंक्ती वार पाईसाब जी दी विचार तौड़े नाड सांजी कर दे हैं पहिली पंक्ती वेच पाईसाब जी ने जिक्र कीता है नमशकार गुर्देव को सात नाम जिस मंत्र सुनाया नमशकार तो पाव है निवना, सिज़दा करना, चोक जाना, नमशकार करना, पाव आपना आप समर्पत कर देना, सरेंडर कर देना बादब प्रकाश सुरूप सत्गुरू नो मेरी नमशकार है क्योंके सचे सत्गुरू ने मेर करके अकाल पुर्ख दे सचे नाम दा उपदेश मंनो सुनाया है मंत्र तो पाव है उपदेश, पवजल विच्चों कड के मुक्त पदारत महें समाया जेस गुरूदेव ने आपने सचे उपदेश दे नार मेंनो विशेव कारां दे जगत दे पवजल विच्चों कड लिया है अते जीवन मुक्ती दा मार्ग देट कर आया है ख्याल विचराए थे मुक्त शबद दा पाव मरन मुक्ती तो नहीं, जीवन मुक्ती तो है क्योंकि गुर्मत दा जिड़ा कंसेप्ट है गुर्मत दा जिड़ा संकलप है वो जीवन मुक्ती दा संकलप है तो इस दे अर्थ भी विदवान अर्थकारा ने मुक्त पदार्थ दा पाव जीवन मुक्ती ओ पदार्थ जिड़ा मुक्ती वाल ले जाए ओ रस्ता जिड़ा मुक्ती नू द्रिड कराए मुक्त केड़ी चीज तो उना है इस दा जिकर पाईस्ताब ने वैसे ता अपनी अवारा विच थां पुर थां अपनी अलिखता विच कीता है पर अपन संखेप विच समझिए अग्यान तो मुक्त होना पर्म वहम तो मुक्तो उना विशे वकारा तो मुक्तो उना ओस राते चलना जेड़ा राज सत्गुरू सचे पाथशा सानु द्रिड कराओं देने बिबेकी बनाओं देने तेस्तनु मुक्त पदार्थ क्या गया है खैर गुर्बानी दे विच्वी मुक्त पदारता थां पुर्थां बड़ा सुन्दर वख्यान सत्गुरू जी ने कीता है तो पाईस साभ जी लिख दे ने इस करके नमशकार है कि गुरू देव ने किर्पा करके अकाल पुर्खदा सचा उपदेश सनु द्रड कराया जिस उपदेश दी बड़ालत वजा करके सनु विशेव कारांदे पवजल विचों कड के अग्यानता तों मुक्ती दे देती है जनम मरन पहो कटेया संसा रोग विजोग मिटाया जिस दी बड़ालते बक्षिश साड़े जीवन होते होई के साड़ा जमन मरन दा पहो कटेया गया पाव आवा गवन इस दा पाव है लम्मी पटकना दा जिड़ा दोर है साड़े जीवन विचों वो मुक गया है ते साड़े जीवन दे सैम संसा दार तुन्दा है सैम सोग दा मतलब है उदासी रोग दा मतलब है बिमारी डिजीज ते वियोग दा मतलब है विछोडा विशेव कारां दे आत्मक रोगां करके जिड़ा परमेश्यरतों साचतों साड़ा विछोडा हो जानदा है वियोग हो जानदा है अते वियोग दा सदका सी संसियां ते दुखां वेच केह जानदे हां एस अवस्थाचों एस रातों एस जीवन पैडी जीवन जुपती तों सानु साटगू जी ने बचा लिया है ते ए रोग ते वियोग ते ना तो पैदा होनवाले संसे खत्म कर दते हैं संसा एस संसार है जन्म मर्ण वेच दुख सबाया एस संसार प्राम ते प्रांतियां दा कार है बहुत सारे अनगिंत किसम दे परम मनुख दे जीवन नुगेरी राख दे हैं परम अग्यांता दी पैदाइश ने जिवें हनेरे चुपई होई रस्ती साप नजरों दी है इस ते तरह अंदर दे अग्यां गुबार ते हनेरे दा करके सच चूट ते चूट सच नजरों दा है जीवन अग्यांता दे कारण परमा वेच पुल के दुबर तकलीफ दे ते परेशानियां दा कर बन जान दे पाई गुरुदाश जी के इंदेने संसार परमा ते प्रांतियां दा कार है ते संसार दे परम प्रांतियां दे कारण मनुखी जीवन जेड़ है वो जमन मरन दे दोख वेच पटकना दे दोख वेच लगा आतार पसे आ रहींग है जम दंड सिरोना उतर है साकत दुर्जन जनम गुवाया इमें आत्मक मौत दा दंड दा मतलब है सजा आत्मक मौत रूप सजा सिर्टों नहीं उतर दी ते जिसनी वजा नाड जेड़ साकत साचतों टुटे होए दुर्जन वैर पाव दुश्मनी पाव वाले जेड़ साचते विरोधी हो जान वाले लोक ने उनना दुर्जन क्या गया है अजेगी साकत ते दुर्जन मनोवस्था वाले जीवन जुगती वाले मनोख जड़े ने उनना दे सिर्टों कदेवी आत्मक मौत दा दंड सजा नहीं उतर दी वो सजा दे ही पागीदार बने रही दे पर अजेही आलत वेचा चरण गहे गुरुदेव दे साथ शब्द दे मुगत कराया जिना ने गुरु दे चरण फड़ ले पाव साथ गुरु दा उपदेश ग्रैन कर लेया साथ गुरु नो समर्पत हो गए साथ गुरु ने किर्पा करके साथ शब्द साथ दा मतलब है सच्चा शब्द उपदेश आत्म ग्यान साथ गुरु ने सच्चा आत्म कग्यान बक्षिश करके उनानू जम दांड तो मुक्त कर देता है संसिया तो मुक्त कर देता है पढ़ पगत कुर पुर्भ कर नाम दान इस नान दिड़ा है पाईस्ताप जी लिखदे ने के गुरु देव ने किरपा कीती बक्षिश कीती रहमत कीती पाओ पाओ दार्थ है प्रेम पगत ता मतलब है इबादत परमीश्यर दे गुणानो आपने जीवन दा आंग बढ़ाउना वाही गुरु अकाल पुरुखनो सदीव काल नेडे समझना सद्गु जी आखदे ने पाओ पगत गुर पुर्व कर गुर पुर्व दा मतलब है गुरु दा जासगाइन करना गुरु दी सिफ्तो सलाते वडियाई करनी इवे जेड़ा वी गुरु दे अत्षबदाद कारी बढणा चाऊँदा है जां बढणा है वो की करदा है प्रेमा पगती नो हिर्दे वे चतारन करदा है अते सदा गुरु दी सिफ्तो सलाते गुरु दे दिते वए जासनो गुंदा है नामदान शनान द्रडाया अजेहे जीवानो गुर्देव नाम द्रड करऊंदे हा नामदार थै प्रमेश्चर वाल सिर्जन हार वाल कुद्रत दे करता वाल चकाओ रखना सुर्थ रखनी उसनो याद रखना दानदार थै खलकत वाल त्यान देना मानव जाती दी सेवा करनी हर एक प्राणी मातर दा पला लोचना इसनान दार थै आपने आप वाल त्यान करना आप तेनों सवारना आपने वजूदनों तलाशना ए तिन उत्म गोन गुर्देव ने द्रड करा देते हन जेहा बीयो तेहा फ़ल पाया जेवे असी जो कुछ बीज दे हां जेड़ा बीज असी जमीन वेच बीज दे हां ओही फसल ओही बूटा पैदा हुंदा है जेहा नहीं हुंदा कि असी बीजी ये कुछ होर तेवटी ये कुछ होर जेमें तर्तीदा तर्म है कि जेड़ा बीज असी सुटांगे जुगेगा ते ओही उगेगा उती जगा ते कोई दूसरी फसल, कोई दूसरा पौदा पैदा नहीं हो सकदा ठीक ऐसे त्रीके देनाड जेड़े जीव अपने हिरदे दी पूमी तरती वेच साथ गुरु दे उपदेश दा बीज भीज दे हन ओ गुरु दे आशे मताबक ही फाड़ी प्राप्ती कर लेगे हन जेस्त फाड़ा जेकर पाईस्ता पाई गुरुदास जीनेस्त पाईली पवडी दे वेच कीता है ओ जीवन मुक्ती दारा पालें दे हन उनना दे सहम उनना दे आत्मक रोग ते प्रमेशर्तों में छोडे दा ये जिड़ा संसा सहम है उनना दे सिरू उत्तर जन्दा है तो आत्मक मौत दी सजा दे पागी दार नहीं बढ़ दे उननों ऐसे जीवन दीदात प्रापत हो जान दी है वाही गुरू जी का खालसा वाही गुरू जी की फते